हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो आप? jai maa taro में आपका स्वागत है। jai maa taro आपका अपना टैरो। गाइस, जिस रिश्ते में आप हो, क्या उस पर्सन को dusra mauka Dena chahie जो पर्सन आपको छोड़कर जा चुके हैं? ये रीडिंग जो है ही she same gender सभी के लिए है, कलेक्टिव और टाइमलेस है। जब जी चाहे आप देख लेना, जितनी रेजोनेट करे रख लेना, अदरवाइज बहुत सारी क्लैरिटी और एक प्यारी सी एडवाइस मिलेगी। और हाँ, वीडियो देख लेते हो, लाइक शेयर कमेंट नहीं करते, गलत है। जय माता दी लिख दिया कीजिए, उसी से मन मेरा खुश हो जाता है। या जिस भी divine को मानते हो उसका लिख दीजिए। अगर ये divine एक है, नाम एक है। तो चलिए देखते हैं, ये पर्सन को dusra mauka Dena chahie, कहीं ऐसा तो नहीं दोबारा आके आपको फिर अपने हत्थे चाड़ ले। The magician, ace of pentacles, tower, knight of cups, eight of pentacles, nine of, ten of swords. Bottom क्या आया है? The moon. Guys, ये जो पर्सन है जो आपकी तरफ आना चाहते हैं, पास्ट में इन्होंने आपको बहुत तकलीफ दी है, बहुत आपके साथ बुरा हुआ है। इस चीज़ को लेके थर्ड पार्टी की वजह से ये आपको छोड़ के गए हैं। तो गाइस, पास्ट की चीज़ों ने आपका दिल बहुत तोड़ रखा है, अंदर से आप अभी भी टूटे पड़े हो। अगर हमारा क्वेश्चन ये है कि अगर ये पर्सन आए, इसको dusra mauka Dena chahie या नहीं, तो गाइस एस ऑफ पेंटिकल्स का कार्ड ये बताता है कि अगर ये पर्सन आपकी लाइफ में आता है तो divine की कृपा से ये आपका आने वाला रिश्ता काफ़ी लंबे समय तक चलेगा। और रिश्ते में भले ही पास्ट में काफ़ी तबाही हुई है, काफ़ी आपने बेइज्जती सही है, काफ़ी आपने लोगों का सामना करा है, लेकिन रिश्ते में ट्रांसफॉर्मेशन होना ही होना है। अगर ये पर्सन आएगा प्यार का प्रपोजल लेके, जब भी आएगा आपके साथ इमोशनल बॉन्डिंग बनाएगा और इसको मौका, मैजिशियन का कार्ड है, जब ये आएगा पहले से बहुत आपके आगे आएगा, पहले से बहुत बदला हुआ इंसान होगा। जब आप देखोगे तो कहोगे कि इसकी पहले जैसी बात नहीं है, अब काफ़ी चेंजेस आ गए हैं, काफ़ी वेल सेटल हो गया है, काफ़ी आपको बताएगा कि मेरे में देखने में लुक चेंज आ गई है और काफ़ी स्मार्ट, काफ़ी सपोर्टेड और काफ़ी स्टैंडर्ड का नज़र आएंगे। और ये एट ऑफ पेंटिकल बताता है कि ये पर्सन काफ़ी एफर्ट लगा के आपके पास आएगा और आपको प्यार से प्रपोज करेगा कि मैं आप, आप मुझे पसंद हो, जो गलतियां हैं उसको छोड़ दो, मैंने बहुत मेहनत करी है आपको पाने के लिए। ये सारे जो कार्ड है ये यही बताते हैं कि उस पर्सन को आपने कुछ नहीं कहना। अगर इतने प्यार से आएगा, अपने आप को चेंज करके, अपने आप को वेल सेटल करके, अपने आप को स्टैंडर्ड का करके, तो आपको एफर्ट लगाता हुआ, भले ही पास्ट में ये आपकी एनर्जी है कि आपको इतने दुख दिए हैं, अगर रिश्ते में वो ट्रांसफॉर्मेशन चाहता है, divine की कृपा से अपने आप को चेंज करता है और बहुत सारी मेहनत करके आपके पास प्रपोजल लेके आए, तो आपको dusra mauka Dena chahie. लेकिन इस टाइम की जो उस पर्सन की एनर्जी है, इस टाइम की एनर्जी ये है कि ये पर्सन अभी भी थर्ड पार्टी के अंदर है, थर्ड पार्टी सिचुएशन में है, निकलता है, ये सब चीज़ें कर रहा है, लेकिन थर्ड पार्टी ने उसको अभी भी पकड़ रखा है। तो ये है कि अगर ये पर्सन आपकी लाइफ में आता है, आता है तो आपको इसे एक्सेप्ट कर लेना चाहिए। और ये जब भी आएगा आपको एक्सेप्ट कर लेना चाहिए, लेकिन पूरी तरह आपको इसके ऊपर डिपेंड नहीं रहना। ये कार्ड इस रिश्ते के लिए, इस रीडिंग के लिए आपके लिए बनता है। ये पर्सन, चलिए दो कार्ड निकालते हैं कि ये कब तक आएंगे, क्योंकि अभी इनका टाइम फेवर में नहीं चल रहा। देखिए गाइस, फोर ऑफ पेंटिकल्स का कार्ड है, व्हील ऑफ फॉर्चून का कार्ड है। तो इस पर्सन को फोर मंथ से टेन मंथ तक लग सकते हैं। अभी दो तीन महीने, फोर वीक तक भी लग सकता है, लेकिन अभी टाइम लगेगा इस पर्सन को, क्योंकि ये चाहते बहुत कुछ है लेकिन थर्ड पार्टी से भरे हुए हैं। चलो हमें क्या थर्ड पार्टी से लेना, अगर ये पर्सन आते हैं तो इनको इतना टाइम लगेगा। तो आपके लिए क्या एडवाइस है, ये अपनी इंटेंशन सही लेके आएंगे। देखिए दो कार्ड निकले हैं आपकी इंटेंशन के, आपकी एडवाइस के। तो इसका मतलब ये है कि अगर ये पर्सन आते हैं तो आपको अपने हाई प्रिस्टिस का कार्ड ये बताता है कि आपने अपने इंट्यूशन से यस नो या एक गो विद the slow इस सम, इस पर्सन को परखना होगा। हाई प्रिस्टिस का कार्ड है कि जल्दबाजी नहीं करनी। और आप लोग पर्सन काफ़ी दिनों से अकेले हो, उदास हो, तो अपने पर्सन को आने की खुशी में बिल्कुल ही भूल जाओ कि रिश्ते में पास्ट में क्या करा था, उन चीज़ों को याद रख के आपने आगे बढ़ना है और अपनी हदें नहीं पार करनी। क्योंकि ये कार्ड यही भी हो सकता है कि ये पर्सन जो है नीयत सही लेके आया है, और कई बार कुछ लोगों के पर्सन ऐसे हों कि सामने से कुछ और हो, अंदर से और, क्योंकि बॉटम में भी द मैजिशियन का कार्ड आया है। तो आपने क्या करना है, आपने अपनी इंट्यूशन से वर्क करना है। अगर आपको लगे कि एक्सेप्ट कर लेना चाहिए तो कोई बात नहीं, लेकिन आपने चीज़ें हदे में रह के गो विद द स्लो करना है और इस पर्सन को परखना है। कई बार क्या होता है, इंसान काफ़ी दिनों बाद आता है, पैशनेट में चीज़ें फिर आगे बढ़ जाती हैं और बाद में फिर टेन ऑफ सोर्ड्स की एनर्जी में आना पड़ता है। तो आपने दोबारा वो नहीं करना। इस बार ये पर्सन आएंगे तो आपने ये ही करना है कि ये आए, आप आए हो और हमने अपने हिसाब से चलना है, बहुत चल दिया आपके हिसाब से। अभी कि ये टे-, जो कार्ड है सारे सही है, लेकिन ये जो बॉटम का कार्ड और ये दो कार्ड यही बता रहे हैं कि आपको केयरफुल रहना होगा, क्योंकि अगर ये पर्सन सही हो तो हो सकता है पीछे से थर्ड पार्टी इनका पैर फिर खींच दे। तो इसलिए आपने अपने हिसाब से चलना है, तभी आपकी चीज़ें सही लगेगी। तो हो सकता है वो चार फी-, चार वीक, चार महीने या टेन वीक या टेन मंथ तक ये पर्सन आपकी लाइफ में आ जाएं। तो इनको dusra mauka Dena chahie। हमारी रीडिंग का टॉपिक था। तो आपने अपने इंट्यूशन से काम करना है, जो आपका दिल करेगा पास्ट की चीज़ों को देख के आगे बढ़ना है, जल्दबाजी नहीं करनी और सारी चीज़ों को देखना है। ये डेविल का कार्ड बताता है कि कुछ लोगों के पर्सन ऐसे भी हो, हो सकते हैं कि दोबारा थर्ड पार्टी उनको खींच ले, या ये भी हो सकते हैं कि चेहरे के ऊपर कुछ और अंदर कुछ और हो। अगर ये आपको मेरी छोटी सी वीडियो पसंद आई हो तो लाइक शेयर कमेंट करना, साथ में चैनल को सब्सक्राइब भी, जो बिल्कुल फ्री है, बेल आइकन जरूर प्रेस करना, नेक्स्ट वीडियो का नोटिफिकेशन पहुंचेगा आपके फ़ोन पर। अभी तक के लिए इतना ही, मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।